कंपटीशन और सस्टेनेबिलिटी को लेकर एक बहुत अच्छा आर्टिकल आज आया है। जो हमारे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स हैं उनके इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर भी काफी कमियां बताई गई हैं। और एक बहुत ही सुंदर तितली फोर छल्ले वाली फोर रिंग्ड बटरफ्लाई दोबारा से मिली है नामदफा नेशनल पार्क में। और इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के बारे में जानेंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रदीप सर हरियाणवी। स्वागत करता हूं हमारे डेली इनिशिएटिव UPSC Samachar. जो डेली इसको देख रहे हैं वो तो हमारे बारे में जानते हैं, जो पहली बार चैनल पे आए हैं उनके लिए बता दूं कि एकेडमी पिछले तीन साल से बेहतरीन सिलेक्शन दे रहे हैं। इस साल भी इक्यावन सिलेक्शंस रहे। Last year rank one Anil Kumar academy के ऑफलाइन स्टूडेंट रहे। जो बच्चे पर्टिकुलरली HCS 2025 को टारगेट कर रहे हैं उनके लिए लाइव बैच चल रहा है। बहुत ही डिटेल में इसमें प्री मेंस इंटरव्यू की तैयारी करवाई जा रही है। आप इंक्वायरी कर सकते हो एकेडमी के नंबर पे। आज की जो हेडलाइन है वो देख लेते हैं। पहला है कि एएसआई जो है archaeological survey of India, south India में एक टेम्पल है तिरुपुर, वहां से कुछ इंस्क्रिप्शंस है उसको पेपर पर उतार रही है ताकि उसको स्टडी कर पाए। लॉ मिनिस्ट्री ने रिपोर्ट किया कि भाई जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है वहां पर इंफ्रास्ट्रक्चरल चैलेंज है, थोड़ा सा पैसा वैसा बढ़ाओ। सारा अब्राहम करके एक आर्टिस्ट थी, रिसेंटली ये आ, इनकी डेथ हो गई है, तो इनके बारे में जानेंगे। दरअसल ये कंटेम्प्रेरी आर्ट के बारे में जानती थी और जो इंडियन और फॉरेन आर्ट है उसका फ्यूजन वगैरह अच्छे से जानती थी। साइंटिस्ट का जो एक्टिविटीज है, खास कर ली जो रिसर्च एक्टिविटीज हैं, वहां पर बजट कम है और उसको बढ़ाने की बात चल रही है। और बजट है भी तो वो बहुत स्क्यूड है, कुछ एक इंस्टीट्यूट को ज्यादा मिल रहा है, खास करके आईआईटीज आईआईएम्स को, बाकियों को कुछ नहीं मिल रहा है, ऐसे का रिपोर्ट आया है। फोर रिंग्ड बटरफ्लाई मिली है काफी 59 इयर्स के बाद नामदफा नेशनल पार्क में ये तितली देखी गई है। बहुत अच्छा आर्टिकल आया है कि कंपटीशन और सस्टेनेबिलिटी, हम कंपटीशन के चक्कर में इतना आगे बढ़ जाते हैं कि क्लाइमेट और सस्टेनेबिलिटी को भूल ही जाते हैं, तो दोनों को बैलेंस करना सीखना होगा। इस आर्टिकल में जो दूसरी कंट्रीज हैं यूएसए, यूके, जापान, वो कैसे मैनेज कर रही हैं, हमारे पास मैनेज करने के क्या क्या इंस्टीट्यूशंस है, कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया है, सेबी है, इनका इंपॉर्टेंस बताया गया है। बहुत अच्छा आर्टिकल है और आज हम जानेंगे इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के बारे में। चलो स्टार्ट करते हैं। पहला आर्टिकल कह रहा है कि भाई एएसआई ने इस तरह की जो इंस्क्रिप्शंस थी उसको पेपर पर उतारने की कोशिश करी है, मतलब उतार ही लिया है। खास करके मैसूर में जो टेम्पल है, थलीश्वर थालीश्वरार टेम्पल है कोविल्लापयाम, ये तमिलनाडु में है। यहां पर एस्टेम एस्टेम पेज मेथड है, जिसमें क्या करते हैं, एक पेपर टाइप का लगा देते हैं दीवार पे और वो सारी इंस्क्रिप्शन उस पेज पे आ जाती हैं। तो यहाँ नाइनटीन से ट्वेल्थ सेंचुरी के बीच में कुछ आठ इंस्क्रिप्शंस हैं, उनको इन्होंने पेपर पर उतार लिया है। उससे क्या होगा कि भाई जो हिस्टोरिकल रिकॉर्ड्स हैं उनको बेहतर स्टडी कर पाएंगे, क्योंकि उन इंस्क्रिप्शंस को हम डायरेक्टली जब स्टडी करते हैं कुछ केमिकल डाल के या कुछ और करके तो डैमेज होने का खतरा रहता है। और इन इंस्क्रिप्शन से हमें मिलेगा क्या, हमें नाइन्थ से ट्वेल्थ सेंचुरी का जो कल्चरल एस्पेक्ट है, हिस्टोरिकल एस्पेक्ट है, जो उस टाइम का मिलिट्री एडमिनिस्ट्रेशन है, उन सबको हम स्टडी कर सकते हैं और हमारे हिस्ट्री की अंडरस्टैंडिंग को बेहतर कर सकते हैं। और हो सकता है वहां से कुछ ऐसी चीज निकल के आ जाए जो हमारे मॉडर्न टाइम्स में हम यूज कर पाए। अच्छा है, जब कुछ निकलेगा तो देखेंगे। तो टेम्पल में डो-, डोनेशन होते थे, डिटेलिंग वगैरह सब होता था। लैंग्वेज की बात करें तो मोस्टली हमारी तमिल लैंग्वेज में है, लेकिन कुछ संस्कृत में भी है। और इस तरह के ओल्ड टेम्पल्स भी हैं, कल्याण, वेंकटेश्वर टेम्पल, थलीश्वर टेम्पल, ये शिवा के टेम्पल्स यहाँ पर हमको मिलता है। एएसआई जो है पुराने जितने भी मोन्यूमेंट्स हैं उनको प्रिजर्व करता है। कंट्री में करीबन 3650 ऐसे एंशिएंट मोन्यूमेंट्स हैं। अगर हम बात करें एंशिएंट मोन्यूमेंट की, ताजमहल हो गया, मेजर मेजर बता रहा हूं, कुतुब मीनार हो गया, रेड फोर्ट हो गया, इन सबको <clears throat> या हड़प्पन साइट्स होगी, इन सबको एएसआई प्रिजर्व करता है। ठीक है, एएसआई का जो पहला, अ, डायरेक्टर जनरल था, ही वाज अलेक्जेंडर कनिंघम, 1861 में आया था। तो अंग्रेजों ने बनाया था बेसिकली, और अब ये अच्छे से चल रहा है, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। He was known as the father of Indian archaeology. ये जो मेथड है एस्टम्पेज मेथड, इसमें क्या करते हैं, एग्जैक्ट रेप्लिका बना देते हैं इंस्क्रिप्शन की। कोई इंक्ड पेपर है उसको सरफेस पे रख देंगे और वापस वैसा का वैसा कैप्चर वो कर लेता है। ठीक है, देखो 2023 में एक अच्छा क्वेश्चन आया, बड़ा डीप क्वेश्चन था, जिसने पढ़ रखा था वो कर पाता, अदरवाइज देखो चार नाम दिए, Alexander Rea, A H Longhurst, Robert Sewell, James Burgess, Walter Elliot. ये चार पांच नाम देके पूछना कि ये कौन है, ये आर्कियोलॉजिकल एक्सकवेशंस करने वाले हैं, इंग्लिश प्रेस के हैं, चर्चेज हैं, कंस्ट्रक्शन ऑफ रेलवेज में हैं। तो इस ऑप्शन में एलिमिनेशन करना ज्यादा आसान था। देखो construction of railway in colonial India majorly नाम आता है डलहौजी का, तो कुछ हद तक हो सकता है ये साइड में हो, लेकिन कई बार हमें रिस्क तो लेना ही पड़ता है। प्रिंसली स्टेट्स में चर्च को एस्टेब्लिश करने में शायद हो सकता है। इंग्लिश जो प्रेस है ऑलमोस्ट जिसने मॉडर्न इंडिया पढ़ रखी है वो देखिएगा एक भी नाम मैच नहीं कर रहा है, जैसे मेटकाफ है, लिटन है, रिपन है, या और जो भी थे, आम हेस्ट है, तो वो सारे जुड़े हुए लोग थे। तो अब दो ऑप्शन बचते हैं। अब यहां पर प्रिंसली स्टेट्स में चर्च और आर्कियोलॉजिकल में गट फीलिंग आती है कई बार कि भाई अलेक्जेंडर और ये सब नाम यहां तो कभी नहीं सुने और यहां कभी कभार सुने हो, तो 50-50 मारो तो चांसेस कई बार हो जाते हैं। इस तरह से अटेम्प्ट कर सकते थे। अगला आर्टिकल हमारा है कि भाई मिनिस्ट्री ऑफ लॉ ने ये कहा है कि जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स है वहां पर कुछ प्रॉब्लम चल रही है। प्रॉब्लम किस तरह की है, एक तो भाई ओवर क्राउडिंग हो रखी है, आईटी फैसिलिटीज है नहीं, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग जेल में नहीं हो पा रही, या जो सेफ्टी इक्विपमेंट है वो इतने नहीं अच्छे हैं, बिकॉज, uh, क्राइम बढ़ता जा रहा है, जजेस की वैकेंसी खाली पड़ी है, तो वहां पर न्याय तो हो, मिलता है या नहीं भी मिलता है, बट फैसिलिटीज तो मिलनी चाहिए भाई ढंग से। तो यहां पर यह बताया गया 20 डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स का सर्वे किया गया अक्रॉस द 10 स्टेट्स, और हमें काफी बैरियर्स मिले जस्टिस को एक्सेस करने में, सब लोग वहां। तो दिक्कत क्या है, एक तो ओवर क्राउडिंग हो रखी है भाई, स्पेस कम है, ठीक है, बिकॉज वहां पर बहुत ज्यादा लोग आते जाते रहते हैं। हमारे डिस्ट्रिक्ट का जब मैं डिस्ट्रिक्ट कोर्ट देखता हूं तो वहां पर ऐसा लगता है ये सब्जी मंडी बना रखी है, इतने सारे एडवोकेट, इतने सारे लोग, या किसी का झगड़ा हो गया तो वो तीस चालीस की टोली आ रखी है, किसी की बेल नहीं मिल रही, किसी की जमीन नहीं मिल रही, किसी की रजिस्ट्री नहीं हो रही, किसी का लाइसेंस नहीं बन रहा, किसी का कुछ हो गया, किसी कुछ, किसी का पुलिस केस हो रखा है, कभी पेशी कर रखी है, कभी जज नहीं मिला, कभी एडवोकेट नहीं मिला, कभी पार्टी नहीं मिली। तो ऐसे करके बहुत ज्यादा पार्टीज, लिटिगेटर को खड़े होने की जगह नहीं मिलती। दूसरा एक्सेसिबिलिटी इश्यूज। अब भाई थोड़ा बहुत कोर्ट रूम तो थोड़े से हैं, लोग ज्यादा हैं तो वो नहीं मिल पाता। आईटी को अगर देखें तो भाई इलेक्ट्रिक जो इलेक्ट्रॉनिक डिस्प्ले फैसिलिटीज वगैरह है वो 45% ही है, तो ये भी बहुत कम है, ठीक है। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की बात करें तो 32.7 डिस्ट्रिक्ट्स हैं, इनके पास वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग फैसिलिटी जेल में नहीं है। फायर सेफ्टी की बात करें तो 39% ऑफिसर बताते हैं कि भाई फायर सेफ्टी के कुछ अच्छे नहीं है। अब इंफ्रास्ट्रक्चर शॉर्टेज है भाई, जस्टिस डिलीवरी हो नहीं पा रही, तो क्या होगा, डिलेड प्रोसीडिंग्स होंगी, जो आज सोल्व होना था वो एक हफ्ते बाद होगा या एक महीने बाद होगा, तो डिसीजन मेकिंग वगैरह जितना देरी होगा उतना ही लेट से जस्टिस मिलेगा। और ये कोर्ट कहा जाता है justice delayed is justice denied. अगर 10 साल के बाद न्याय मिला तो वो न्याय नहीं है, वो अन्याय ही है। 10 साल जो मैंने भोगा, जैसे निर्भया कांड हुआ 2011 में, उसके जो दोषी पाए गए वो 2019 या 20 में उनको फांसी हुई। 8-9 साल तक उस उनके पेरेंट्स को आ, ऐसा रहा कि भाई हमें जस्टिस मिलेगा नहीं मिलेगा। और वो तो एक केस है, ना जाने कितने गैंग रेप, कितने एसिड अटैक्स, कितने मर्डर डेली होते हैं। तो ऐसे अगर चलता रहा तो भाई कैसे आएगा। एक्सेसिबिलिटी इश्यूज, तो वो एक्सेसिबल ढंग से नहीं होगा तो प्रोसीडिंग्स में भी दिक्कत आएगी, एफिशिएंसी कम हो जाएगी, आईटी इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह है, कम्युनिकेशन ढंग से हो नहीं पाता, सेफ्टी कंसर्न्स है, ये तो प्रॉब्लम है। दिक्कत क्या है, सॉल्यूशन क्या है, इनका उल्टा कर दो। इंफ्रास्ट्रक्चर कमी है, अपग्रेड कर दो भाई, मॉडर्नाइज कर दो, एक्सपेंड कर दो। आईटी फैसिलिटीज नहीं है तो भाई आईटी फैसिलिटी बढ़ा दो, उसके लिए फंड दो। फायर सेफ्टी नहीं है तो भाई इंप्लीमेंट करो, रेगुलर चेकअप करो, मॉनिटरिंग करो। पॉलिसी रिफॉर्म करना है तो भाई इसके लिए हमें अलग से इंफ्रास्ट्रक्चर गैप को फिल करना पड़ेगा। और ऐसी अगर कोई फंड की कमी है तो भाई ज्यादा फंड रिलीज किया जाए या इनको कुछ ना कुछ और बॉन्ड वगैरह करके जारी किया जाए। और रेगुलर ऑडिट भी होना चाहिए ताकि पता लगता रहे कि भाई कितनी फैसिलिटीज हैं, क्या किसको नहीं मिल रही है, ताकि कुछ तो ऑन पेपर तो हो। अब गवर्नमेंट ने स्टेप्स लिए तो हैं, किस तरह के स्टेप्स लिए हैं? डिस्ट्रिक्ट कोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर को हम इंप्लीमेंट कर रहे हैं, national mission for the justice delivery and legal reforms 2011 में बढ़ रहा है। आईटी इंफ्रास्ट्रक्चर को ई कोर्ट के द्वारा जोड़ा गया है, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग दी जा रही है, लेकिन सब में नहीं पहुंच पा रही है। इसके अलावा एक सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम भी है जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट वगैरह डेवलपमेंट करना है, तो यहां पर स्टेट और यूटी को फाइनेंशियल असिस्टेंस गवर्नमेंट के द्वारा दिया जा रहा है। आप देखोगे कि यूट्यूब पर भी लाइव प्रोसीडिंग आती है। गुजरात की तो मुझे पता है, गुजरात वो पहला स्टेट था जिसने हाई कोर्ट की प्रोसीडिंग्स को यूट्यूब पर लाइव कर दिया था। तो इस तरह से इनिशिएटिव आ रहे हैं।
2020 में क्वेश्चन आया था, एक टर्म दी आपको पब्लिक की इंफ्रास्ट्रक्चर, ये पूछा कि ये रेगुलरली टर्म आती है किस कॉन्टेक्स्ट में आती है, ये आती है डिजिटल सिक्योरिटी इंफ्रास्ट्रक्चर के कॉन्टेक्स्ट में, ये आप बता सकते थे, ठीक है। इसके अलावा अगला आर्टिकल देखते हैं। ये आ, मैडम है सारा अब्राहम, रिसेंट में गुजर गई है, कंटेम्प्रेरी आर्ट की आर्टिस्ट थी, केरला से बिलोंग करती थी और कला यात्रा एग्जीबिशन में इनका मेन था। अब कोई भी आर्टिस्ट होता है जो पॉपुलर होता है उसकी कुछ एक बातें याद कर लो, भले ये आपको याद रहे ना रहे। एक अच्छा आर्टिस्ट जो होगा, जो पॉपुलर भी होगा और फेमस मतलब अच्छा भी होगा, वो क्या करेगा कि बहुत सारी चीजों को एक साथ दिखाने की कोशिश करेगा, वो सेंसिटिव इश्यूज को दिखाने की कोशिश करेगा समाज में, gender inequality, women discrimination, caste, poverty, इनको दिखाने की कोशिश करेगा। वो ग्लोबल और इंडियन चीजों को फ्यूज करने की कोशिश करेगा, ठीक है, क्योंकि उसका दायरा बहुत बड़ा हो गया है और वो सिंपैथेटिक रहेगा, कंपैशनेट रहेगा चीजों को लेके, इस तरह का आदमी रहता है। देखो इनका, देखो इनोवेटिव अप्रोच थी, ट्रेडिशनल और मॉडर्न को मिक्स कर दिया इन्होंने, मीडिया का यूज किया है ना, और अर्बन लाइफ, मेमोरी, आइडेंटिटी, सबको थीम्स को मिक्स करने की कोशिश करी, माइग्रेशन, जेंडर, कल्चर, जो प्रॉब्लम चल रही है ना, सोशल इशू, उनको एड्रेस किया। इनके एग्जीबिशन देश विदेश में लगते रहे, टीचिंग मेंटरिंग में भी ये इन्वॉल्व थी, तो एक अच्छी खासी है, इनका नाम पेपर में आ सकता है कि भाई रिसेंटली पास हुई हैं और ये किस फील्ड से संबंधित रखती हैं, ये आर्टिस्ट थी, ये चेस की प्लेयर थी, ये सिविल सर्वेंट थी या एनवायरमेंटलिस्ट थी, ऐसा कुछ ऑप्शन आते हैं, तो ये ध्यान रखना। मधुबनी पेंटिंग्स को लेके एक यूपीएससी में क्वेश्चन आया कि भाई they are made in the format of fresco, wall वगैरह पे बनाते हैं, यस बिल्कुल सही बात है, हैंडमेड पेपर के ऊपर भी बनाई जाती है, यस बिल्कुल सही है। Cow dung use as the base and rice use to paint, ये गलत है, काउ डंग को वो बेस यूज नहीं करते। मधुबनी पेंटिंग बहुत फेमस है, बिहार की महिलाएं करती हैं, आप गूगल करके देखना मधुबनी पेंटिंग्स। मधुबनी पेंटिंग्स की भी बहुत सारी वैरायटीज हैं। मधुबनी आई थिंक बिहार जाओगे तो वहां रेलवे स्टेशन के ऊपर की दीवारों के ऊपर भी आपको मधुबनी पेंटिंग्स मिलेंगी, बहुत सुंदर है। जहां तक मैं याद कर पा रहा हूं, मैंने देखी तो उसमें एक, एक तरफ शिव होता है, एक तरफ पार्वती होती है, इस तरह वो बनाते हैं। काफी वैरायटीज है, मतलब महिलाओं द्वारा बनाई जाती है मेनली। अगला हमारा है इंडियन इकोनॉमी गवर्नमेंट बजटिंग। अब ये दिक्कत ये आ रही है कि भाई जो पैसा अभी यूनियन बजट ने दिया है वो साइंस को कितना गया, साइंस में भी रिसर्च एंड डेवलपमेंट को कितना गया। आपने कुछ दिन पहले आर्टिकल पढ़ा था कि हमारे यहाँ टेक्नोलॉजिकल जो इक्विपमेंट थे उनको रिपेयर करने के लिए चाइना से लोगों को बुलाना पड़ रहा है और उनके वीजा रुक रहे हैं बिकॉज उनके ऊपर शक है। हमारे पास रिसर्च एंड डेवलपमेंट में इतनी फंडिंग नहीं आ रही है क्रिटिकल एरियाज में, इसी वजह से हमको बाहर से साइंटिस्ट की जरूरत पड़ रही है। आप देखो climate resilient agriculture, clean energy, इसके ऊपर अभी गवर्नमेंट बढ़ा रही है ताकि हमारा इनके ऊपर भी हमारा कुछ निकल के आए। लेकिन दिक्कत क्या है, फंड की एडिक्वेसी नहीं है, फंड कम है, ऑपरेशनलाइज नहीं हो पाते रिसर्च इनिशिएटिव, और जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो भी इक्विटेबल नहीं है, किसी को ज्यादा मिल रहा है किसी को कम मिल रहा है, तो जिसको कम मिल रहा है उनका उनका रिजल्ट भी कम आएगा। तो इसका सोल्यूशन क्या है, देखो पहले तो ये देखते हैं कि प्रायोरिटी एरियाज क्या क्या है। प्रायोरिटी एरियाज ये हैं जो गवर्नमेंट ने चूज किए हैं एग्रीकल्चर में, कि एग्रीकल्चर रिसर्च को बढ़ाएं, प्रोडक्टिविटी बढ़ाएं, speed breeding platforms, climate resilient crop variety, ये सब लाएं। अगर एनर्जी की बात करें तो भाई हमें न्यूक्लियर और थर्मल दोनों में ही एडवांस टेक्नोलॉजी लेके आनी है, तो वहां पर हम क्रिटिकल मिनरल मिशन वगैरह चला रहे हैं। अगर मैन्युफैक्चरिंग की बात करें तो हमें फॉरेन इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट भी करना है, ऐसे सौ इंडस्ट्रियल पार्क हमने बनाए हैं। पर्टिकुलरली जो मैन्युफैक्चरिंग वाला है उसके लिए हम स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स भी बना रहे हैं, या एक सिंगल विंडो क्लियरेंस भी हम दे रहे हैं, उनको सब्सिडी, एग्जेम्पशंस, रिबेट्स बहुत कुछ देने की कोशिश कर रहे हैं। मेक इन इंडिया भी उसी का पार्ट है। अब कंसर्न क्या है, देखो एक दिक्कत तो ये है जो बेसिक रिसर्च है ना उसको साइडलाइन कर दिया गया है, जो फाउंडेशन रिसर्च है, लेकिन जो एडवांस रिसर्च है, सुपर कंप्यूटर, क्वांटम की टेक्नोलॉजी, इस तरह की टेक्नोलॉजी को ज्यादा दिया गया, तो बेसिक रिसर्च को नेग्लेक्ट कर दिया गया। जो फंडिंग है वो लिमिटेड है, और जो लिमिटेड भी आ रही है वो भी प्रोटोटाइप डेवलपमेंट कर रहा है, ओरिजिनल चीजों पे काम नहीं किया जा रहा है। डिस्पैरिटी है, जो प्रीमियर इंस्टीट्यूशंस हैं, आईआईटी, आईआईएम्स, आईआईटीज, इनको मिल रहा है, लेकिन जो स्टेट यूनिवर्सिटी इनको देखो आप 65% फंड मिल रहा है। इमेजिन करो कि गिने चुने आईआईटीज हैं देश में, 65% फंड तो वही ले जा रहे हैं, बाकियों को क्या मिलता है? कुछ भी नहीं मिलता है। वो अपने खुद के लेवल पे कर रहे हैं, और खुद के लेवल पे जब करते हो तो चीजें टाइम लेती है, बिकॉज सरकार के पास बहुत ज्यादा फंड होता है। जैसे चाइना है, चाइना स्पोर्ट्स को फंड करता है, तो वहां ओलंपिक चैंपियन बनना आम बात है, लेकिन इंडिया में आ, सरकार तभी आपको पैसा देती है जब आप ओलंपिक तक पहुंच जाते हो, उससे पहले खुद को ही करना पड़ता है, ठीक है। तो स्टैग्नेशन आ रखी है, एक्चुअल जो एक्सपेंडिचर होता है और जो एलोकेशन होता है उसमें डिफरेंस आता है। मान लो आपको दिए सौ रुपए, खर्च लास्ट में साठ रुपए हो पाए, बिकॉज उसकी बहुत सारी बाउंडेशन होती हैं। तो डिमांड बढ़ रही है कि भाई फंडिंग बढ़ाओ, और कुछ इन्फ्लेशन भी है, महंगाई भी है, इस वजह से भी फंडिंग को दिक्कत आ रही है। क्वेश्चन देखो 2020 में आया, आ, एक टर्म दी गई आपको, the macro economic framework statement. ये मैंडेटरीली बजट के साथ पेश करना पड़ेगा फाइनेंस मिनिस्टर के द्वारा। ये जो प्रोविजन है ये कौन से एक्ट में दिया गया है? ये दिया गया था FRBM, fiscal responsible budget management act 2003। इस एक्ट के अंदर मैंडेटरी किया गया था, आप जब बजट वगैरह रखोगे तो ये रिपोर्ट आपको रखनी ही रखनी है, मैक्रो इकोनॉमिक, यहां माइक्रो भी नहीं चलेगा, मैक्रो वाला, ठीक है। ये एक बहुत ही सुंदर तितली मिली है, नाम डफा जो नेशनल पार्क है अरुणाचल प्रदेश का, इसकी देखो रिंग बनी हुई है ऐसे, ये करीबन 59 इयर्स के बाद मिली है, कहां छुपी हुई थी, कौन सी बस में चढ़ी थी, ठीक है। तो फोर रिंग बटरफ्लाई है, तो कितना अमेजिंग है नेचर की ऐसी ऐसी चीजें छुपी हुई थी। इसका साइंटिफिक नेम याद रख पाओ तो ठीक है, यापिथामा कैंटली, और 1957 में हमको दिखी थी आसाम में, अभी 57 ईयर्स के बाद देखी है। तो Namdapha is a very popular national park. जब हमने डेली UPSC Samachar में नेशनल पार्क किए तब मैंने बोला था कि ये इंपॉर्टेंट है, ये मार्क करवाया था, तो स्टेट याद रखना अरुणाचल प्रदेश, ठीक है।
बाकी इसके बारे में कुछ खास जाने की जरूरत है नहीं। 2016 में से क्वेश्चन आया, ये बटरफ्लाई वाला क्वेश्चन भी आया था 2016-17 के आसपास कि फर्स्ट स्टेट कौन सा है जिसने स्टेट बटरफ्लाई डिक्लेयर करी है। उस टाइम आई थिंक हिमाचल ने करी थी। तो इस तरह 2016 में क्वेश्चन आया, एक नई वैरायटी आई है बनाना की जो 11 मीटर तक ऊंचा होता है, ऑरेंज कलर फ्रूट पल्प होता है, तो ये कहां मिला है? तो ये अंडमान निकोबार मिला था। तो इस तरह के न्यूज में रहते हैं तो, तो ठीक है, अदरवाइज ऐसे क्वेश्चन को छोड़ देना चाहिए। अब कितने ही तरह की वैरायटी आती रहती जाती रहती, सबको याद करोगे तो फिर बर्डन हो जाएगा। कहीं सामने आ गया करंट अफेयर में तो ठीक है, फोटो वोटो आई हो तो ठीक है। आज का जो एडिटोरियल है इसका मैं पहले करेक्ट समझाता हूं। ये कहना चाह रहा है कि जो कंपटीशन है वो एक सस्टेनेबल भी होना चाहिए, और कंपटीशन हेल्दी हो इसके लिए भारत में क्या बना रखा है, कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया। उसका यही काम है कि भाई जो कंपटीशन है वो हेल्दी रहे, बड़ी मछली छोटी मछली को ना खाए, सबको बराबर मौका मिले और ट्रेड ओवरऑल प्रमोट हो। अगर कुछ ही पार्टी बड़ी मछली छोटी मछली को खा जाएंगी तो कंज्यूमर को ऑप्शन भी कम रहेंगे और जो बिजनेस है वो भी अनहेल्दी हो जाएगा। एग्जाम्पल देता हूं, जैसे जियो कंपनी है, जियो कंपनी ने स्टार्टिंग में फ्री में माल बेचा, धीरे धीरे सब बंद होने लगी, बीएसएनएल, वोडाफोन, आइडिया, ये सब। अब लास्ट में दो ही बड़ी मछली बच गई, एयरटेल और बीएस जियो, दोनों ने अपने प्राइस बढ़ा दिए एकदम से, तो लोगों के पास ऑप्शन ही नहीं है अब, ठीक है। तो दोबारा से बीएसएनएल और रिलायंस का आ, आ, उसका रिलायंस का नहीं, इसका क्या बोलते हैं, टाटा का, टाटा का टीसीएस, उसका कोलैबोरेशन हुआ। अब लोगों को लग रहा है कि भाई हाँ बीएसएनएल की तरफ जाना चाहिए, तो कंपटीशन दोबारा से आएगा तो उनको भी अपने प्राइस लो करने पड़ेंगे। तो इस वजह से ये कह रहा है कि कंपटीशन को हमें सस्टेनेबिलिटी ऑफ इंडिया के लिए मैनेज करना पड़ेगा। ये बहुत अच्छा आर्टिकल है, पढ़ना चाहिए मेरे हिसाब से। देखो आर्टिकल कह रहा है कि जो मार्केट डायनामिक्स है, सस्टेनेबिलिटी है, कंपटीशन पॉलिसीज है, ये क्लाइमेट चेंज को डिमांड सप्लाई कैसे एनहेंस करते हैं। देखो मार्केट का एक ही रूल होता है, डिमांड एंड सप्लाई। अगर मार्केट में आ, पांच चीजें हैं और लेने वाले दस हैं तो कंपटीशन अपने आप आएगा, दो दो को एक मिलेगा। अब चीजें दस हैं, लेने वाले पांच हैं, तो आराम से एक एक को दो दो मिल जाए, कंपटीशन होगा ही नहीं। लेकिन वही चीजें पांच हैं, लोग सौ हैं, तो मारामारी हो जाएगी, मार्केट में इन्फ्लेशन आ जाएगा। फिर क्या किया जाएगा, वो पांच चीजों को बढ़ाया जाएगा, नेचुरली नहीं तो आर्टिफिशियली बढ़ाएंगे। अब इंडिया में दूध की, पनीर की बहुत डिमांड है, लेकिन इतना दूध पनीर है ही नहीं मार्केट में, तो वो आर्टिफिशियल दूध पनीर बना बना के बेच रहे हैं, ठीक है। तो जो ग्लोबल और नेशनल फ्रेमवर्क्स हैं, सेबी का है, यूरोपियन यूनियन का है, जापान का है, वो कैसे इसको मैनेज कर रहे हैं। इंडिया को बहुत जरूरत है अपनी कंपटीशन पॉलिसी को क्लाइमेट से जोड़ने की, बिकॉज हम प्रॉमिस कर चुके हैं कि भाई 2070 तक हम कार्बन नेट जीरो एमिशन बना देंगे। जितना एमिशन हम छोड़ रहे हैं उतना ही हम कंज्यूम भी कर लेंगे, ठीक है, मतलब उसको स्टोर कर लेंगे एक तरह से। तो मार्केट डायनामिक्स क्या कहती है, देखो बार्टर सिस्टम से चीजें स्टार्ट हुई थी जिसमें लेन देन होते थे, एक हाथ दे एक हाथ ले, बुड्ढी के बाल दो बर्तन लो। अब आगे डिजिटल मार्केट्स, तो चेंज हो रहा है मार्केट डायनामिक्स। तो क्लाइमेट चेंज जो है वो सब डिसरप्ट कर रहा है, बिकॉज जब क्लाइमेट चेंज आता है तो उसकी वजह से सप्लाई कम हो रही है, चीजें बढ़ रही है। अब फिलहाल टमाटर का भाव पूछ लेना, मार्केट में सौ रुपए तक टमाटर गया है, सौ रुपए एक सौ बीस, और यही टमाटर एक टाइम पर पांच रुपए दस रुपए में गिरता फिर रहा था। प्याज का रेट ढाई सौ रुपए हो गया था, आज वो प्याज तीस चालीस रुपए में है, बिकॉज सप्लाई चेन मैनेजमेंट होता है। अब सेबी के द्वारा एक रिपोर्ट आती है, framework for the corporate sustainability report, और एक रिपोर्ट आती है business responsibility and sustainability report. तो ये बताता है कि भाई जो भी वैल्यू, वैल्यू चेन है अपना एनवायरमेंटल इंपैक्ट जारी करे कि जो भी खाना वाना बन रहा है या जो भी सप्लाई कर रहे हो उससे एनवायरमेंट पर क्या इंपैक्ट होता है। एक सिमिलर सा ही एक होता है एनवायरमेंटल इंपैक्ट असेसमेंट ईआईए। हमने आर्टिकल पढ़ा था दस पंद्रह दिन पहले, तो ईआईए के अंदर ये भी एक नया प्रोविजन लाने की बात चल रही थी, आप जो प्रोजेक्ट बना रहे हो उसका क्लाइमेट के ऊपर क्या प्रभाव होगा। अगर मैं कोई, कोई नया बिजनेस स्टार्ट करने जा रहा हूं तो क्लाइमेट पे क्या उसका क्या इंपैक्ट पड़ेगा, ये सब करना पड़ेगा। तो भाई ट्रांसपेरेंसी हो, कॉम्बैटिंग ग्रीन वॉशिंग हो, सस्टेनेबिलिटी हो, ये सब तभी हो पाएगा जब हम ट्रांसपेरेंट रहेंगे। तो कंपटीशन अथॉरिटी जो है वर्ल्ड वाइड वो भाई सस्टेनेबिलिटी को कंसिडर करती हैं और सस्टेनेबिलिटी को हम ज्वाइंटली ही कर पाएंगे। जैसे जापान ने खुद का एक्ट बना रखा है, एंटी मोनोपोली एक्ट, तो ये बताता है कि भाई आपको ग्रीन सोसाइटी बनानी है और जो एक्टिविटीज एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी को प्रमोट करेंगी वो कंपटीशन को रेस्ट्रिक्ट नहीं करती हैं। आप क्लाइमेट को प्रमोट करो, आपका कंपटीशन बिल्कुल भी उससे प्रभावित नहीं होगा। ऐसा नहीं है कि अगर मैं ग्रीन चीजें यूज करने लग जाऊं तो मेरा कंपटीशन कम हो जाएगा। अल्टीमेटली क्लाइमेट अच्छा होगा तो आप अच्छा कर पाओगे। अब इतनी गर्मी पड़ने लग जाएगी तो आप एसी एसी कब तक एसी में रहोगे, या इतनी सर्दी पड़ जाए कि सब कुछ कप कपा जाए तो आप कहां तक हीटर लेके आओगे। तो क्लाइमेट अच्छा होगा तो आपका प्रोडक्ट भी अच्छा चलेगा, ठीक है। अब यूरोपियन यूनियन है, उन्होंने भी ऐसी गाइडलाइन बना रखी है, ठीक है। उनका काम है भी क्लाइमेट चेंज, पॉल्यूशन को कम करना है, नेचुरल रिसोर्सेज को कम यूज करना है और इनोवेशन को प्रमोट करना है। तो आप देखोगे यूरोप में ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट से ज्यादा लोग फिट हैं, लेकिन इंडिया में नाइन्टी परसेंट लोग अनफिट हैं। आप बाजार में निकल जाना, कोई भी आपको ऐसा बंदा नहीं दिखेगा जिसके ऐसे मतलब बॉडी वॉडी अच्छी है, लंबा है, फिट है, चेस्ट वेस्ट बाइसेप्स हैं, क्योंकि हर आदमी हेल्थ, हेल्थ को लेकर कॉन्शियस नहीं, इंक्लूडिंग मी। मैं भी हेल्थ को लेकर इतना कॉन्शियस नहीं हूं, तो बॉडी ऐसा नॉर्मल सा है कि भाई चलो ठीक है, जब तक कोई बीमारी नहीं है तब तक हम सोचते नहीं। लेकिन यूरोप यूरोप में प्रोटीन खाते हैं, अच्छा डाइट लेते हैं, क्लाइमेट अच्छा है, साइकिल वाइकल ज्यादा चलाते हैं, तो इस तरह से ये अच्छा है। तो कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया भारत में भी ऐसा है कि वो भाई सस्टेनेबिलिटी पॉलिसी वगैरह बना रहा है। तो हमने दो हज़ार सत्तर तक ठेका ले लिया है कि नेट जीरो कर देंगे। ये ईयर याद रखना, प्री में पूछा जाएगा। और हम फिलहाल पांचवें नंबर पर हैं ग्लोबल वार्मिंग को छोड़ने में। सबसे बड़े तो पोल्यूटर्स कौन है? इंडिया, चाइना, यूएसए तीन है, एक रशिया हो गया, ठीक है।
तो ये सब बड़े हैं। तो भाई हमारी रिपोर्ट ये कहती है कि हम भी चाहें तो एक फेयर डिस्ट्रीब्यूशन कर सकते हैं, और कंपटीशन एक्ट 2002 आया था, उस टाइम से ये चल रहा है। तो ये कोरोना के टाइम भी ठीक ठाक हुआ था। अब ये चाह रहे हैं कि भाई और सस्टेनेबिलिटी को कोलैबोरेशन से हम कम कर दें, तो इस तरह से करना चाह रहे हैं। अगर हम यूनाइटेड किंगडम की बात करें तो उन्होंने भी ऐसा उन, एक, एक अथॉरिटी बना रखी है, कंपटीशन एंड मार्केट अथॉरिटी, तो वो भी टाइम टाइम पर ऐसे करवाते हैं और sector wise innovation, sustainability, climate resilient policies, इस तरह की वो भी बना रही हैं। तो इससे आर्टिकल का मतलब क्या है, जब आप क्लाइमेट चेंज पे कोई आंसर लिखो ना तो आप मेंशन करना Japan anti monopoly act, UK's competition and market policy authorities, India's CCI, इस तरह से एग्जांपल देना, ज्यादा कुछ भड़क नहीं लेनी इसमें। कंक्लूजन यही है कि competition can not remain isolated from the sustainability concern. आपको नई टेक्नोलॉजी अडॉप्ट करनी है तो इनोवेशन चाहिए होगा, और भाई एनवायरमेंट को बचाओगे तभी आपका कंपटीशन अच्छा चलेगा। अल्टीमेटली यही सॉल्यूशन है, ठीक है। ये कुछ रिपोर्ट है ये सेबी के बारे में। सेबी एक बॉडी है जो कि शेयर मार्केट को रेगुलेट करती है, 1988 में बनाई गई थी, फिर बाद में इसको 1992 में स्टेटूटरी पावर्स दे दी गई थी, आपको ध्यान रखना पड़ेगा। और जो हमारा सीसीआई है, कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया, वो भी स्टेटूटरी बॉडी है। ये दोनों आपको याद रखने हैं, ये प्री में क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। ये रहा, ये भी स्टेटूटरी बॉडी है, competition commission act. Statutory body का मतलब क्या होता है, कोई ऐसी बॉडी जो किसी एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के द्वारा बनाई गई हो, उसको हम बोलते हैं स्टेटूटरी बॉडी। और ऐसी बॉडी जो कॉन्स्टिट्यूशन ने बनाई हो उसको क्या बोलेंगे, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी। और जो सिर्फ ऐसे ही गवर्नमेंट ने अपने ऑर्डर से जारी कर दी हो उसको हम क्या बोलेंगे, एग्जीक्यूटिव बॉडी, ठीक है। ये ध्यान रखना, पेपर में अक्सर पूछा जाता है एग्जीक्यूटिव बॉडी और ये सब। चलो भाई, आज हमने पढ़ना है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। ये दरअसल वर्ल्ड बैंक बना तभी बना था। इसका मेन काम क्या होता है, जो भी कंट्री आ, ये समझो कि लॉस में है या पैसा खत्म हो गया है, फॉरेन करेंसी खत्म हो गई है, उनको ये पैसा देने में हेल्प करता है, ठीक है, इस तरह से। तो इंडिया को भी हेल्प करी थी जब 1992 में क्राइसिस हुआ था हमारा, मॉनेटरी क्राइसिस, तब आईएमएफ आईएमएफ ने ही लोन दिया था हमको, ठीक है। तो ये वर्ल्ड में हेल्प करता है। 1945 में बनाया गया था ब्रिटन वुड्स एग्रीमेंट के तहत। फाइनेंशियल कोऑपरेशन करता है global economic growth, international trade, और ये अपने आप को लास्ट रिजोर्ट मानता है। जब कंट्री के पास सब कुछ खत्म हो जाए, यार यार दोस्त पड़ोसी कंट्री भी मना कर दे, तब आईएमएफ लोन देता है उनको, अच्छे खासे मतलब ज्यादा पैसा नहीं लेता। इसकी एक रिपोर्ट बहुत फेमस है, वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक, ये ध्यान रखना, ये अक्सर पूछी जाती है। इनके पास एक एसडीआर नाम की चीज होती है, special drawing rights. Special drawing rights क्या होते हैं कि इतना लोन, इतना पैसा आप ले सकते हो आईएमएफ से। ये जो होता है ये सिर्फ मेंबर कंट्रीज को ही मिलता है, प्राइवेट बॉडी या बाहर से कोई ऑर्गेनाइजेशन ले उसको नहीं मिलता है। ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। अपने ऑफिशियल रिजर्व से ले सकता है। एसडीआर ध्यान रखना एक तरह की करेंसी नहीं।
एक तरह की करेंसी नहीं है ये एसडीआर, बट एक पोटेंशियल क्लेम है। जब आपको पैसे की कमी हो जाए तो आप यहां से पैसा उठा सकते हो। और इसके अंदर ध्यान रखना पांच करेंसी आती हैं, US dollar, euro, Chinese yuan, Japanese yen and the British pound. ये पांचों में से क्वेश्चन आएगा कि which of the following currencies include in the SDR. तो रिसेंट में ये ऐड हुई थी 2015-16 के आसपास चाइनीज युआन, और ये पेपर में ही पूछा गया था कि भाई कौन सी रिसेंट में ऐड हुई है, ठीक है, इस तरह से है। तो ओनली आईएमएफ मेंबर्स को ये मिलता है। चलो आज के हमारे पांच क्वेश्चन है। Name the currencies included in the SDR of IMF. हमने देखा एसडीआर हमें ऊपर देख के अभी इसके अंदर कौन सी पांच करेंसीज हैं वो आपको बतानी है। दूसरा आपको बताना है नामदफा नेशनल पार्क कौन से स्टेट में लोकेटेड है। आज हमने देखा था जहां पर हमारे एक मच एक तितली मिली है फोर रिंग्ड वाली। जेंडर पैरिटी इंडेक्स कौन पब्लिश करता है या कौन रिलीज करता है, ठीक है, आपको बताना है। Who was the first director general of ASI, ये आपको बताना है। बहुत सिंपल क्वेश्चन है। Competition Commission of India and SEBI are statutory bodies, ये स्टेटमेंट ट्रू है कि फॉल्स। जिसने पूरा आर्टिकल ध्यान से सुना होगा वो पांचों आंसर आराम से कर लेगा। इसको छोड़ के ये मैंने पहले करवा रखा था, किसी एक रिपोर्ट में मैंने कराया था, gender inequality index, gender parity index, है ना, दो और एक और थी जेंडर को लेकर तीन रिपोर्ट थी मैंने एक साथ कराई थी। तो ये आप वहां से कलेक्ट करोगे तो हो जाएगा। I hope you like the video, like, comment, share.